हेलो दोस्तों, Hindi Horror Stories चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको अपने दोस्त की भेजी हुई एक सच्ची भूतिया घटना सुनाने जा रहा हूँ। इस कहानी का नाम है घर में गूंजती हुई वो आवाज़। वो पायल की छन छन वाली आवाज़ हमें बहुत डराया करती थी। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं इस कहानी को। यह बात उन दिनों की है जब मैं 9वीं कक्षा में पढ़ता था। मेरी उम्र 14 साल थी। कुछ समय मैं अपनी फैमिली के साथ रहता था। मेरी फैमिली में मम्मी पापा और मेरी छोटी बहन थी। मेरे पापा गवर्नमेंट की नौकरी किया करते थे, इसलिए हमें सरकारी क्वार्टर में रहना पड़ता था। जब मेरे पापा का प्रमोशन हुआ था तब हमने उस कॉलोनी में एक बड़ा सा फ्लैट ले लिया। उसके बाद हम नए फ्लैट में शिफ्ट हो गए। मैं बहुत ही खुश था क्योंकि मैं सोच रहा था कि मैं अपना एक अलग से कमरा लूँगा। पता नहीं क्यों जिस दिन से हम उस घर में रहने लगे तब से मुझे उस घर में अजीबोगरीब बेचैनी महसूस हो रही थी। उस घर में मुझे देर से सोने की आदत थी क्योंकि हमारा टीवी चैनल वाला हर रात को एक नई फिल्म दिखाता था और मेरे मम्मी पापा और बहन दूसरे कमरे में जल्दी सो जाते थे। शुरू शुरू में तो सब कुछ ठीक था, लेकिन अचानक मुझे एक रात को जब मैं अपने बेड पर बैठकर मूवी देख रहा था तो अचानक मुझे रूम के बाहर से किसी की आवाज़ सुनाई देने लग गई। मुझे लगा कि मम्मी यहाँ पर पानी पीने के लिए उठी होगी। मैंने ध्यान नहीं दिया। हाँ, लेकिन मैंने टीवी का आवाज़ थोड़ा कम कर दिया। लेकिन 4 से 5 मिनट के बाद फिर से वही आवाज़ आने लगी। वो आवाज़ किसी औरत के चलने पर उसके पायल की आवाज़ जैसी थी, जैसे कि छन छन, बिल्कुल ऐसी ही आवाज़ आ रही थी। मैंने टीवी का आवाज़ बिल्कुल बंद कर दिया, लेकिन बाहर से वही आवाज़ आ रही थी, छन छन छन। यह आवाज़ सुनकर मेरा शरीर कांपने लगा और मेरे रोंगटे भी खड़े हो गए। आवाज़ लगातार आ रही थी और 4 से 5 सेकंड के लिए सुनाई देती थी, उसके बाद बंद हो जाती थी। बाद में 3 से 4 मिनट के बाद फिर से छन छन छन, जैसे कि कोई भारी पायल पहनकर चल रही हो। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। ऐसा लग रहा था कि मेरा दिल अभी छाती से बाहर निकलकर मुंह में आ जाएगा। पता ही नहीं चल रहा था कि मैं क्या करूं। मैंने सोचा कि मैं अपने मम्मी पापा को भी उठाकर उन्हें सारी बात बता देता हूँ। बाद में मैंने हिम्मत करके दरवाज़ा खोला तो अचानक ही वही आवाज़ सुनाई दी, छन छन छन। उस समय वही आवाज़ बिल्कुल मेरे सामने से आ रही थी।
ऐसा लग रहा था कि कोई नई स्त्री चलकर मेरे पास आ रही हो, लेकिन सिर्फ आवाज़ ही आ रही थी, सामने कोई भी नहीं था और आवाज़ भी बिल्कुल स्पष्ट सुनाई दे रही थी। छन छन छन। मैंने मम्मी पापा को जगा दिया और सारी सच्चाई उनको बता दी। मेरे पापा बस इस बात को मानने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थे। वैसे भी वह सब पूरी तरह नींद में थे। किसी ने मेरी बात पर विश्वास नहीं किया। बाद में मैंने अपनी मम्मी पापा के साथ कमरे में सो गया। ऐसे ही 3 से 4 दिन निकलने के बाद एक रात को फिर से वही आवाज़ सुनाई दी, छन छन छन। बाद में मुझे उस आवाज़ की आदत पड़ गई। आवाज़ आने का कोई भी समय नहीं था। आवाज़ कभी भी 10 बजे या 10:30 बजे आती थी, परंतु एक बात तो पक्की थी, वो आवाज़ सिर्फ मुझे ही सुनाई देती थी और दूसरे किसी को भी नहीं। कभी कभी वो आवाज़ मुझे बहुत ही डरा देती थी। 8 से 9 महीने बाद हमें एक नया फ्लैट मिल गया और हम वहाँ पर शिफ्ट हो गए। उसी फ्लैट में हमारी जगह पर जो नए लोग रहने आए थे वह हमारे जान पहचान के लोग थे। उनका बेटा मेरा बहुत अच्छा दोस्त था और उनका फैमिली काफ़ी बड़ा फैमिली था। एक दिन वो अंकल हमारे घर पर आए और हमसे पूछा कि आपको कभी कभी कोई आवाज़ सुनाई देती थी? बस यही बात सुनकर मुझे पूरा यकीन हो गया था कि वो कोई मेरा वहम नहीं था। उस अंकल के पूरे परिवार ने वो आवाज़ सुनी थी। आखिर में मेरी मम्मी पापा को यकीन हो गया कि मैं झूठ नहीं बोल रहा था। बाद में उन लोगों ने घर में पूजा पाठ करवाया। हमने यह बात जानने की कोशिश की थी कि घर में आखिर हुआ क्या था। तब जाकर पता चला था कि उस घर में एक नहीं बल्कि 6-6 आत्माएं रहती थीं। अब बात को 14 वर्ष बीत चुके हैं और अब मैं बड़ा हो गया हूँ। मुझे पता नहीं है कि क्या आज भी वही आवाज़ सुनाई दे रही होगी या नहीं, लेकिन आज भी मैं उस आवाज़ के बारे में सोचता हूँ तो मेरी फट जाती है। उम्मीद करता हूँ कि आपको कहानी पसंद आई होगी। अगर कहानी पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में।